नमस्कार साथ के अगर आप सभी का फिर से बहुत बहुत सवागत है आप सभी के अपनी यूट्यूब चैनल डिया गुरुजी पर तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को आज की सेजन को अगर आप लोगों भी तक हमारे टेलिग्राम गुरुज से नहीं जुड़ आपके हिंदी रिजनिंग इतिहास भुगोल पॉलिटी गौनौमी जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उन सब की पूरी की पूरी आपको यहां पर पूरा टॉपिक वाइज आपको यहां पर रिविजन करवाय जाएगा प्रैक्टिस करवाय जाएगा तो इस वाली बैस से आ किया गया है और सातरी सासतो जब आपका लाश्ट में आपके पास जब 10 दिन बचेंगे तो आपको यहां पर 5 फूल मॉक टेस्ट जैसे आपका पेपर हॉल में जैसे पेपर होता है उस तरीकी करवाय जाएगा और पांच जो प्रीवेस एर आपको फुल टेस्ट करवाय जा आप उस लिंक पे क्लिक करके आप इस एप को डाउनलोड कर सकते हैं, इसको उपन करिए, उसके बाद आप कोर्स वाले सेट्सम जाओ, आपको यहाँ पर दीख जाएगा, 45 डेस टॉपिक वाई दिविजन, यह जो अरजुन बैच कह सकते हैं, अरजुन बैच आपको मिल जाए आफ्टर 25 अप्रेल यह जो प्राइस आपकी बढ़ जाएगी, तो आप इसको अभी देर मतकुर, इसको यहाँ पर जाकर इसको परचेज कर लो, आपको गूगल पर फोन पर आप किसी भी के तरू जो इसको पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है, तो चले बढ़ते हैं आज के अपन जाए मने के आपकी लाएगी, तitos पर आपसि ने सकते हैं, तो आपकी बढ़ते हैं, तो आपकी तो आपकी बढ़ सtiesको इसको पर आपकी बढ़ जिसाएग want, इसको इसको उत्रकम हो जो। चलेए हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप से भी क्या गवार फिर से आपके अपने परिवार दियर गुरूजी में चले भी आप फटा फट से आप से भी लोग एक बार लाइब आ जाओ इससे कलास को जल्द ही सुरू कर दिया जाए जल्द हैं वैसे लोग जाएंगे चलिए पहला प्रसन आप सभी के सामने है यहां पर बताना है आपको देखना है कि इससे मैंने अभी जो है करवाया था ऐसंयम प्रस्थ इह आप दोक देखेंगे कोई जहाज नाव नहीं है कोई भी जहाज जो है क्या नहीं है नाव नहीं है आगे का गया कुछ जहाज उंट है बिलकुल इतने जहाज क्या है ये उंट है इतने जहाज क्या है उंट है पहला वाला सही दूसरे में देखो कहा गया कुछ उंट नाव नहीं है कहा गया कुछ उंट नाव नहीं है अब ध्यान दीजिएगा कोस्टन में कहा गया कोई जहाज नाव नहीं है अगर कोई जहाज नाव नहीं है तो इतना जहाज जो उंट है वो भी नाव नहीं होगा वो भी नाव नहीं होगा इसलिए आपका दूसरा वाला भी सही है तो कौन सही होगा निसकर्स जो है कौन सा निसकर्स फर्स्ट और सेकिंड दोनों सही है आपसे नमबर सी एकदम सही हो जाएगा ठीक है? हाँ निसकर्स फर्स्ट और सेकंड दोनों आप से भी के सही हो जाएंगे जितने लोग आप से नमर सी एंसर कर रहे हो पुर रूप से सही है क्लियर है भी या आगे कहा गया किसी संकेतिक भासा को ओरल को 3196 लिखा जाता है तो रेटेन को उसी भासा में कैसे लिखा जाएगा जल्दी से बताओ इसमें क्या इंसर आने वाला है जल्दी जल्दी से छाप देंगे चलो तो देख लिया जाए एक बार क्या लौचिक लगा हुआ है यहाँ पर O है R है A है L है 3, 1, 9, 6 लिखा गया है यहाँ पर देखो 15 है 18, 1 और 12 अगर इनको जोड़ लो इन संख्याओं को 2 जो है उनको 1 बनाओ कितना आएगा 6 8 और 1 को जोड़ो कितना आएगा 8, 1, 9 1 है तो यह 1 ही आएगा 2 प्लस 1 कितना आएगा 3 क्या आएगा 3 आएगा आप सभी को पता है कि यहाँ पर इसको यहाँ पलाकी रख दिया गया है यह यहाँ पलाकी रख दिया गया X को यहाँ रख दिया गया और X को यहाँ क्रास में रख दिया गया रिटेन को चट कर लो क्या आएगा डबलू, आर, आई, डबल टी, ए और एन, ठिक, कितना होगा, डबलू, काट, जो है, तेज, अठारा, नव, बेज, बेज, पांच, चवदा, तेज, प्लस, तेज को दो और तीन को जोड़ेंगे, तीन और दो कितना आएगा, पांच, अठारा को जोड़ेंगे, आठ, एक, न है, यहाँ दो को जोड़ो, दो जिरो को दो ही आएगा, दो जिरो जोड़ो के दो ही आएगा, दो को, यहाँ पांच है तो पांच आजाएगा, यहाँ चार और एक, कितना आएगा, पांच, लगा दो, लॉजिक, इसको यहाँ, इसको यहाँ, इसको यहाँ, यहाँ, यहाँ आएगा ये यहां जाएगा ये यहां जाएगा कुछ नहीं करना है सीधा सीधा क्या करो यहां से लाओ पांच लाओ उना पांच लाओ फिर दो लाओ फिर दो लाओ फिर नव लाओ फिर नव लाओ फिर क्या रख दो पांच ऐसा जिस आपसन में होगा वो आपसन एकदम सही हो जाएगा 5-5-2-2-9-9-5 5-5-2-2-9-9-5 आपसन नम्बर D में दिख रहा है जितने लोग आपसन नम्बर D अंसर कर रहे हैं उसे भी का सही है क्लियर है आपसन नम्बर D जितने लोग अंसर कर रहे हैं 5-5-2-2-9-9-5 उनका एकदम सही हो जाएगा ठीक है? चल आपसे भी कुभा ये परस्न सायद मैंने करवा दिया था तो आप लोगों ने आपको आफसान लगा हुआ जितने लोग जानते हैं वो कर सकते हैं, जो नहीं जानते हैं अभी कर सकते हैं क्योंकि आसान सा लोचिक है अगला उस विकल्प का चैन केजी जो दिये गए सब्द का दरपड प्रतिबिम है, दरपड का मल्लब जानते हूँ, दरपड हमेशा किसी सब्द के दाएं तरफ या बाएं तरफ लगता है यहाँ यहाँ दरपड लगाने के बाद चेक करूँ, कि यहाँ किस प्रकार से प्रतिबिम बन जाएगा किस प्रकार से प्रतिबिम बन जाएगा तो सबसे पहले बात तो यह है कि जब जहाँ दरपड लगता है जैसे मालू यहाँ पर दरपड लगा है तो दरपड जहां से लगता है आपकी पूरी की पूरी आकरिती हो या च्छरो पूरा ऐसे पलट जाता है वहीं से सीधा पलट जाता है इधर वाला इधर भाग चलाएगा ये वाला भाग उधर चलाएगा तो सबसे पहली बात तो यह कि जब आप इसको पलटेंगे तो यह जो C है पलट जाएगा इसका मुख चलाएगा इधर इधर आएगा तो इसमें देखो सीधा है पहले इन दोनों को A और C को काट दो यहां तक कटा अब आप देखो जब इसको पलट दोगे तो E उधर जाएगा जो यन है यन यन भी उल्टा हो जाएगा देखो यहां पर यन सीधा ही लिखा गया है काट दो ठिक एक ही बचा D सही हो गया आसानी से जुगार से सब कुछ किया जाता है देखो E N अब यहां पर देखो सब ही उल्टे हैं A भी उल्टा है N है D है D के बाद U है U के बाद R भी उल्टा है R के बाद A है एक बाद N है N के बाद C और E सब है आपसे नमबर D जितने लोग एंसर कर रहे हो आपसे भी का एक दम सही हो जाएगा कलियर है हम चैलो आगे देखा जाए Next कहा गया है नेचे दिये गए प्रस्न में प्रस्न आकरिती की पहले आकरिती तथा दोसरी आकरिती में एक विशेश संबंद अस्थापित है यही संबंद तीसरी आकरिती तथा बैकल्पिक आकरितियों में से किसी एक आकरिती में अस्थापित है उस बैकल्पिक आकरित का चैन किजिए जिस प्रकार पहले का समन दोसरी से है उसी प्रकार दोसरी का तीसरी से कैसी होगा आप सभी को यह बताना है जल्दी जल्दी से देखो आसानी से एक बात आपको यहाँ पर देख रही होगी जो यहाँ वाला इस कोने वाला है वो same to same उस पर कोई परिवर्टन नहीं हुआ लेकिन जो यह वाला है यह यहाँ से यहाँ आ गया और यह वाला यहाँ से चला गया यहाँ ठिक और यहाँ वाला आ गया यहाँ ऐसे कर दो यह जहां है वहीं रहने दो अरे जी ऐसा कोई आपसन ही नहीं है है आपसन नमबर B भई एक ही तो आपको देख रहा है केवल आपसन नमबर B देखो इसको इसको इसका परियोडतर नहीं हुए जहां है वहीं रहेगा यहीं रहेगा आपसन नमबर B कोई परियोडतर नहीं हुआ रहने तो बस काम हो गया अब देखो इसमें सारी परियोडतर समान हो जाएगे बाकी कहीं पर देखो है ना नहीं है कितना आसान प्रसन आसानी से कितना जल्दी से आ गया क्लियर चलो आगे देखो नेक्स्ट हाँ ये वाला परियुति नहीं होगा यहीं बराएगा आगे देखा जाए नेक्स्ट क्या है चलो कहा गया है कथन है कथन है क्या यह आवस्यक है कि सिक्षा को ब्यवसाय उन्मुक होना चाहिए कहने का मलब यह है कि क्या सिक्षा को ब्यवसाय उन्मुक होना चाहिए या ब्यवसाय के उन्मुक होना चाहिए ऐसा आपसे कथन में कहा गया है आपको इस पर तरक देना है कि सही है या गलत तो कहा गया है हाँ ब्यावसाय के उनमें खुरना चाहिए क्योंकि सिख्छा का उदेश लोगों को जीवी को पारजन के लिए तयार करना है ये भी सही बात है कि सिक्षा का उदेश लोगों को जीवको पारजन जीवका के लिए ज değवका के लिए ही तयार किया जा रहा है तो बिल्कुल सही है पहला तो एक दम सही है दूसरा काग यहां सिच्छित वेक्ति को सिच्छा पूरी करने के बाद अपने पैरो पर खड़ा होना चाहिए ये भी सही बात है ठीक है भाई सिच्छित अगर आप हो चुके है अगर आप सिच्छित हो चुके है तो सिच्छित होने के बाद आपको पूरी करने के बाद अपने पैरो पर खड़ा होना चाहते हैं की नहीं ऐसा बताओ, ऐसा इत कहा गया है, जो है, ब्योसाव नमुख होना चाहिए, क्या यहाँ आवसेख है कि सिक्षा को ब्योसाव नमुख सही बाद है, अगला कहा गया है, नहीं, सिक्षा केवल ग्यान प्राप्ति के लिए ही होनी चाहिए, सिक्षा ग्यान प्राप्ति के लिए न मुझने के लिए तो ये करड़ है केवल ये नहीं ज्ञान प्राप्त कर लो का गया अगला नहीं कोई किरसी कार ये भी कर सकता है जहां सिच्छा वस्यक नहीं क्या मतलब है आज के समय में सिच्छा को बढ़ावा दिया जा रहा है यहां पर ये सिच्छा को पुरूप से खतम कर रहे है दोनों गलत है चौथा और तीसरा चौथा गलत है पहला दूसरा सही है तो क्या होगा तर्क पहला और दूसरा परबल है तर्क फर्स्ट और सेकेंड परबल हो जाएगा आपसे नमबर ए क्लियर है अगला देखो next इसमें बताओ कहा गया है निम्न लिखित संख्याओं की सरिंखला में ऐसे कितने दो है जिनके ठीक पहले आठ है लेकिन ठीक बाद में नौ नहीं है ठीक पहले आठ है लेकिन ठीक बाद में नौ नहीं है ऐसे कितने दो है जरा बताओ दो का मलब ऐसे कितने दो है जिनके ठीक पहले आठ तो दिया गया लेकिन ठीक बाद नौ आना सही नहीं है ये आएगा तो गलत हो जाएगा देखो पहला दो आया इसके पहले आठ तो है लेकिन बाद में नौ नहीं है तो इसका मलब आपको कहा गया ठीक बाद में 9 नहीं हो तो 9 नहीं है यहां पर यानि एक जोड़ा यहां बना ऐसा 2 जिसके पहले ठीक हो यानि 2 के पहले 9 जो है 2 के पहले 8 होना चाहिए बाद में 9 तो 2 के पहले 8 नहीं है इतले यहां नहीं बनेगा यहां बन पाएगा यहाँ देखो दो के पहले आठ है लेकिन बाद में नव है नव नहीं होना चाहिए यह भी नहीं बनेगा दो के पहले साथ है आठ होना चाहिए नहीं है और नव बिल्कुल नहीं है दो के पहले तीन है नहीं होगा देखो दो के पहले आठ है लेकिन नौ नहीं है अगला यहाँ बन जाएगा आई बात समझ में कितने जोडे बने तो दो ऐसे जोडे बने एक पहला जोडा एक दोसरा जोड़ा आपसे नमबर ती दो जोड़े ऐसे हैं दो के दो जोड़े ऐसे जनके ठीक पहले आठ तो हैं लेकिन ठीक बाद में नौ नहीं है आप सभी को याद रखना है इस बात को ठीक है अगला बताना है सब प्रियंबल में अइसे कितने जोड़े हैं जिनके प्रतेक के मद्ध में उतने ही अक्षर हैं जितने अंग्रेजी और माला में उनके मद्ध में होते हैं अच्छा एक छूट गया एक है ही नहीं इसमें बताओ कितना आएगा फटा फटा तो देखो यहाँ से देखो A, B, C, D, E, F, G, H नहीं होगा R से देखो R के बाद S, T, U, V, W, X नहीं होगा E के बाद आता है E के बाद F, G, H, I, J नहीं बना A के बाद बनता है B, C, D, E A और E एक जोड़ा बन गया A के बाद क्या आता है B, C, D, E आता है इनके बीच में तीन अच्छर रहता है तीन हीं है M के बाद N, O, P नहीं होगा B के बाद आता है C, D, नहीं होगा L के बाद नहीं होगा इधर से आओ इधर से आओगे E के बाद F, G, H, I, J, K, L नहीं होगा L के बाद क्या आता है L के बाद M, N L M, N, O, P, Q, R नहीं बनेगा B के बाद C, D, E B के बाद क्या बनता है B, B के बाद बनता है C, D, E B से E एक बना ठीक है E के बाद F, G नहीं बना M के बाद N, O, P M के बाद N, O, P, Q नहीं बना A के बाद B, C, D नहीं बना और कुछ नहीं बनेगा क्यों दो जोड़े बनेंगे बस एक दो क्यों कितने बनेंगे दो A E और B E क्या बनेगा A E और B E के अलावा और कोई भी जोड़ा नहीं बनेगा ठीक है आई बात समझे में चलो कहा गया नीचे दी गई प्रसन आगरती का जल प्रत्विम कैसा बनेगा नीचे दी गई आगरती का जल प्रत्विम कैसा बनेगा जल्दी से बताओ नीचे दी गई आगरती का जल प्रत्विम तो जल प्रत्विम का मिलब होता है यहां नीचे लगा रहता है यहां दरपड लगा रहता है ठीक है यहां यह जैसे है ध्यान देजिएगा यह जैसे है वो same to same पलट जाएगा ठीक है यह जैसे है वो क्या होगा same to same पलट जाएगा यह ओपर से नीचे की तरफ पलटेगा जब पलट जाएगा तो पहली बात तो यह यह जो है ओपर की तरफ चला जाएगा यह यहाँ पलटेगत इधर नहीं होगा A को काटो यह पलस आएगा नेचे की तरफ कहा रहेगा यहाँ पर रहेगा ठीक है C को काट दो गुड़ा नहीं है वहाँ पर पलस है कार तो या तो D होगा या तो B होगा इन दोनों में से कोई एक होने वाला है या तो क्या होगा B होगा या तो D होगा अब इन दोनों में क्या अंतर है जरा बताओ B और D में चलो ठीक है आप देखो यह जब पलट जाएगा तो सेम इसी के तरह बन जाएगा आपसर नमबर बी के तरह दी देखने की हमें आवसेक्ता ही नहीं है ठीक है हाँ आपसर नमबर बी के तरह बन जाएगा क्लियर है यह जब पलट जाएगा ऐसे पलटने के बाद यह वाला एकदम नीचे की तरह पाएगा एकदम सही है ये भी सही है यहां भी सही है यहां भी सही है इसको किनो जरक कितने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा ठारा उननीस इसमें एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा ठारा उननीस इसमें भी है इसमें एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा ठारा उननीस इसमें भी है दोनों में क्या जान ही हैं दोनों में कोई परिवर्टन ही नहीं हुआ है अगला कहा गया वहाँ घंचुनिये जो प्रसनाकृति में दर्साइ अनुसार कागज को मोड़कर बनाया जाएगा जल्दी से बताएंगे ठीक है चल्ट फटाफट बताओ पासा है ये तो यहां पर देखो इसका भी प्रित यह हो जाएगा इसका भी प्रित क्या होगा ये इसका भी प्रित यह ठीक और इसका अधनते है अल्टरनेट जो होते हैं एक दूसरे के विप्रित होते हैं कि क्या होते हैं कि क्या होगा ये है कि कुछ ऐसे है अब देखो जरह जहां पर ये दो एक साथ मिल जाएंगे दो विप्रित नमबर एक साथ मिल जाएंगे वो पूरा का पूरा गलत हो जाएगा किसको मुड़कर बनाया जाएगा ए में देखो जरह ए में देखो ये और इसके साथ ये दोनों एक दूसरे के विप्रित हैं ये दोनों एक साथ नहीं आ सकते एक को काट दो भाई दोनों विप्रित हैं विप्रित का मलब विप्रित कभी दो विप्रित सता एक साथ कभी नहीं होंगे काट दो अगला अब यहाँ पर देखो यह दिल वाला दिल और यह कहां गया यह अलग है इसके साथ दिल नहीं आया है यह है इसके साथ तिरभुज नहीं आया है इसके साथ यह बन सकता है आगे में देख लो आगे वाले में देखो दिल और यह चतुरभुज एक साथ आ गया है विपर भी नहीं होगा आपसर नंबर B सही हो जाएगा कितना आपसर नंबर B चितने लोगा एंसर कर रहे हो आपसर नंबर B is right answer कौन सा होगा भी या आपसर नंबर B चलो आगे देखो आगे बताना है मोहन मनमोहन परबीन का भाई है मनमोहन जो है किसका भाई है भी याजी परबेड का भाई है परबीड की एक मात्र बहन की मा परबीड की एक मात्र बहन है इसकी बहन की मा परबेड की एक मात्र बहन की मा की मा मा की मा मनमोहन से कैसे संबन्धित होगा तो परबीन आसान सा है मनमोहन परबीन का भाई है और कहा गया है परबीन की एक मात्र भेहन है उसकी मा की मा मनमोहन से मा की मा गमलब क्या हुआ ये इनकी मम्मी है मम्मी की मम्मी क्या होती है नानी होती है कितना आसान है आपसे नमबर A माता जी की माता जी क्या कहलाएंगी नानी जी कहलाएंगी ठीक है क्या है नानी है बहुत आसान है बेहद आसान प्रस आपसे नमबर A जो एंसर कर रहे हैं उनका सही है ठीक है चलो अगला देख लो निम्ले कितमेंसे कौनसा यूगम नीचे दिये गए सब्दों के मद्या संबंध से निकटतम समानता रखता है निकटतम समानता रखने वाले को जल्दी से बताओ कौनसा हो जाएगा फटाफट बताएंगे चलो जल्दी बताओ फटाफट बताएंगे क्या इंसर आने वाला है कि अगले वाला है कि अगया है अगया है अगया है हमारे थे लिए हमारे थे लिए कि आफ़ा वो जाब किया? किया? किया जर्εν चल तो देखो कौन सा होगा आप जानते हैं जिस प्रकार वनस्पती वनस्पती से घी बनाया जाता है जिस प्रकार वनस्पती से घी बनाया जाता है उसी प्रकार आप जानते हैं दूद से क्या बनाया जाता है पनीर दूद से क्या बनता है पनीर बनाया जाता है आप से नमबर डी सही हो जाएगा क्या होगा दूद से पनीर कहा गया दही से दूद बना जाता है गलत है दूद से दही बनाता तो सही होता गलत है दूद से पानी नहीं बनता चाय से दूद नहीं दूद से चाय बनता है तो क्या होगा आपसर नमबर टी आर्टेमेटिक सही होगा बिलकुल ठीक है चल आगे देखो next कहा गया है नीचे दियेगे प्रसनाकृतियों में दिखाए अनुसार कागज को मोड़कर छेदन रथा खोलने के बाद यहां किस आकृति जैसा दिखाई देगा प्रसनाकृति यहां है ऐसे काट के इसके छेदना है आप सीधा सीधा समझते हैं जब यह निकलेगा ना जब यह काट कर छोड़ा जाएगा तो इस प्रकार सी दिखाई देगा क्योंकि देखो यहां से इसको काटा गया यहां प्रकाटा गया तो यह ऐसा होगा फिर यह ऐसा होगा फिर यह ऐसा दिखाई देगा ठीक है हाँ जी कट वाला रहेगा आप से नंबर बी जो लोग एंसर कर रहे उनका सही है पूर्ट रूप से क्या होगा आपसे नमबर बी चलो आगे देखें अगला बताओ क्या आएगा next स्वालब करो इसे इसे स्वालब करो ग्राफ का प्रस्ण आया है आप स्वालब करो चल क्या कहा गया है कहा गया है नीचे दिये गए क्राफ का धेन कर प्रस्नों के उत्तर दें कहा गया छे घंटे की अवध ही में ध्यान देना है कहा गया छे घंटे की अवध ही में एक कार की यात्रा बिंदू A से बिंदू B बिंदू A से B के मध्यकार द्वारा तैंकी गई कुल दूरी क्या है बिंदू ऐसे बिंदू बे तक बिंदू ऐसे बिंदू बी तक तैंकी गई कुल दूरी क्या है आप लोग जानते हैं यह क्या है जीरो है यह क्या है टोटल दूरी है किलोमेटर में और यह समय है ठेक है तो द्यान दिजे इधर है न तो यहाँ पर जो दूरी A के पास थी वही दूरी B के पास भी है अगर यह आगे बढ़ा होता तो हम दूरी की बात करते कुछ यहां से यहां तक बढ़ता मालो तो कितनी दूरी चल चुका है यह 0 कुछ दूरी नहीं चला है यह 0 किलो मिटर चला है कुछ दूरी पर बीबी है, बिल्कुल नहीं बढ़ा है, 0 km सेव जाएगा, हाँ, क्लियर है, यहां तक समझ में आया, चल, आगे देखू, कागया संपूर यात्रा में कार दोरा तै की गई, कुल दूरी क्या थी, संपूर यात्रा में, जल्दी अल्दी से सब को जोड़ लो, चलो, सब को जल्दी अल्दी से जोड़ो, पटापट जोड़ लो, जल्दी से एंसर आजाएगा, जोड़ की बताओ क्या एंसर आने वाला, जल्दी अल्दी जोड़ दो, पटापट से चलो, देखा जाए आफसान सा है कुछ नहीं करना है सबसे पहले सभी को जोड़ो जोडने का मलब कहां से कहां तक पहले जोड़ो पहले आप औसे ए तक जोड़ो तो आप लोग जानते हैं औसे ए तक चला तो कितना दूरी कितना समय कितना दूरी लगा औसे ए तक जड़ा देखो सव किलो सव किलो मीटर उसे ए तक चला तो कितना चला सव किलो मीटर चला उसके बाद ए से बी तक जब चला तो भाई देखो ए से बी तक चला प्लस ए से जब बी तक चला ए बी प्लस ए बी के बीच में कितना देखो 0 km कुछ दूरी नहीं, समय लगा लेकिन दूरी 0 प्लस B से C, देखो B से C B से C B से C तक चला प्लस B C के बीच में कितना दूरी, 1.500 km कितना किलोमेटर 1.500 km अब C, D से चक कर लो C और D ठीक है अब जोड़ो इनको आराम से अभी देखो कौन कौन हुआ है O A हो गया, 0 A A B कितना हुआ 0 B C कितना हुआ B C, अच्छा जी B C देखो, सव तो चल ही चुका है न सव तो चल ही चुका है न जी यह सव चल चुका है, तक यहां से 100 से 500 गया, कितना यहां तक 50 किलो मिटर, स्वारी कितना, 50 किलो मिटर प्लस का, क्या C D C D की दूरी चक्रो C D C D, जब यहां से यहां जाएगा देखो, 1.500 से 0 पर चल जाएगा कितना 500, यह होगा 500 सभी को जोड़ दू 100, 50 500, 500 और 500 कितना 300 300 सो किलो मेटर होना चाहिए our children's होना चाहिए देखो कहा है तीन सो किलो मेटर यहां है आप से नंबर डी मिग ठिक आपसे नंबर डी जो एंसर करें तीन सु किलो मेटर उनसे भी क्यांकदम सही हो झाएगा इसको आप यहां पर मत लिखना नहीं तो आप सोचेंगे कि मैंने यहां लिख दें, यहां पर 0 ही होगा, इसको अब मिटा दो, clear, हाँ, ठीक है, तो ठीक है भाईया, आज की class यहीं तक रखते हैं, आज यह आपका last प्रसंद था, आप सभी का इस class में चुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद, उवन दे मतम्य